दोस्तों नमस्कार मैं आपका भूपेंद रनारायन सिंग आज आपकी एक बहुत बड़ी गलती सुधारना चाहता हूँ आप अब तक जिस 36 गड़ हरबल को 36 गड़ का प्रातकृत उत्पादक समझते थे वो असल में होनू लूलू का हरबल प्रोडक्ट है बस्तर का मिलेट प्रोसेसिंग प्लांड भी 36 गड़ में नहीं है वो ब्राजील में इस्तित है और जिस डेनेक्स ब्रांड के ड्रेस को आप 36 गड़ का लोकल ब्रांड समझते थे असल में वो डेनमार्क का ब्रांड है 36 गड़ को लेकर अपनी जानकारी और दुरुस्त करने के लिए आप सबसे पहले अपने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के अद्भुत और अलोकिक ज्यान गंगा में डूबकी लगाईए करो लो लोग सोशल मीडिया में है आपको मैं चैलेंज करता हूँ कॉंगरेस का एक भी ऑफिशल सोशल मीडिया प्लेटफॉम उसने ऐसी अपील की हो कि स्थानी ये चीज़े खरीदो मैं चैलेंज करता हूँ उन्होंने एक नहीं की बताईए क्या ये देश सिवा है मान्य मोधी जी के इस बयान के बाद आएंसी टीवी की टीम ने चैटिस गड़ कॉंगरेस के सोशल मीडिया को खगालना शुरू किया तो शुरू में ही चैटिस गड़ के कई लोकल उत्पादों की खबर दिख गई एशिया के सबसे बड़े मिलेट प्रोसेसिंग प्लांट की तारीफ करती हुई श्रीमती प्रियांका गांधी जी दिखी आज बस्तर एक अंतरराष्ट्य नाम बन गया है ब्रांड बन गया है यहां एक मॉडल बना है मिलेट प्रोसेसिंग प्लांट का यह एशिया का सबसे बड़ा मिलेट प्रोसेसिंग प्लांट है और इसमें विजन देखिए यह बात देखिए कि यह बहुत आधूनिक चीज ह एक तरह से क्योंकि आजकर ये बात बहुत चल रही है कि जैसे मिलिट के जो पदार्थ है वो सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं पूरी दुनिया भर में लोग इसकी डिमांड कर रहे हैं और एसिया में सबसे बड़ा प्लांट कहां है यहां बस्तर में है देनेक्स ब्रांड के जवाहर का जैकेट में सजे धजे श्री राहूल गांदी दिख गए चीफ मिनिस्टर ओफिस यानि मुख्यमंत्री कार्याल है चतिस गड़ के सोशल मीडिया हैंडल पर खुद मुख्यमंत्री भुपेश बगेल शायराना अंदाज में अपने स्टेट के लोकल प्रोड़क् अज गंतेवाड़ा में कटेगल्यान में बावसूर में यहां कपड़े सिले जा रहे हैं और देश के कोने कोने पहुंच रहा है आज तो हमें भूके और यूजर अमेरिका और इंगलाइंड में भी कपड़ा भेजने का एंव्यू किया है और हमारे कपड़े कपड़े भाता है इतनी बड़ी बात को धन्ते वारा नस्तर हों कgoing चरती HU नहीं की लों ऑनकर उसको नगर तरहले हुआ है उसका कि उसका पचार उत्तेस्त में हो रहा है है और यह जो मेंनत कर रहे है उसका उसका लाथ्या होगा आज धेकी के चावल, आपके किपड़े और यहां और पुणा मालका के जो समान मंद हैं वो सब देश देश में जा रहा है कि लोग अशर चपी थे हैं। जबकि दूसरी तरफ अपने प्रधान मंत्री शुरी नरेंद्र मोदी जी खुले आम चुनौती दे रहे हैं कि कॉंग्रेस के किसी सोशल मीडिया हैंडल पर एक भी लोकल प्रोड़क्ट की बात नहीं की गई है करो लो लोग सोशल मीडिया में है आपको मैं चैलेंज करता हूँ कॉंग्रेस का एक भी ऑफिशल सोशल मीडिया प्लेटफॉम उसने ऐसी अपील की हो कि स्थानिये चीजे खरीदो मैं चैलेंज करता हूँ उन्होंने एक नहीं की बताईए क्या ये देश सिवा है एक तरफ प्रदानमंत्री शुरी नरिंद मोदी का ये चैलेंज और दूसरी तरफ चत्तिस गड़ कॉंग्रेस के सोशल मीडिया पर उसके लोकल उतपादों की लंबी लिस्ट माजरा क्या है दोस्तों माजरा वही है जो मैंने खबर की शुरुआत में कही है आप चत्तिस गड़ को लेकर अपनी जानकारी दुरुष्ट कर लीजिएगा हमारे देश के प्रदानमंत्री मोदी जी के पदचिन्हों पर चलते हुए मान लीजिए कि चत्तिस गड़ कॉंग्रेस अपने सोशल मीडिया पर जिस हर्बल प्रोड़क्ट की तारीफ कर रही है वो असल में होनो लूलू का हर्बल प्रोड़क्ट है और बस्तर का मिलेट प्रोसेसिंग प्लैंट चत्तिस गड़ में नहीं है वो ब्राजिल में इस्तित है खबर को देखने के बाद आप मानिय मोदी जी को गलत रहराने की कोशिश भी मत कीजिएगा उनकी चुनावती स्विकारने के बारे में सपने में भी मत सोचिएगा लेकिन नहीं तो कल होकर वो ये भी कह सकते हैं कि 36 गड़ में उनकी सरकार नहीं है लिहाजा वो हिंदुस्तान में है ही नहीं और आप मोदी जी को वोट नहीं देते हैं लिहाजा आप इंदुस्तानी ही नहीं है दन्य है मोदी जी आप आपको शत्षत नमन